हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आर चैनल टार्गेट क्रेक एक जाम तो दोस्तो आरपी एलपी अन टेकनिशन से एक अब्लिक 2018 वाले करेंट्स के लिए और भी गुहाटी जों से बहुत ही बड़ी ऑफिसल अपडेट है जिहां दोस्तों यहां पे फाइनल पैनल के बाद मेडि और बनेडिक बाद बनता हूं इसवचे मुझे वीडियो बान एक थोडा से टाइम लग जाता है वाँकी रिश्ट में उसमें एंसिस किया दोस्तों पैनल में नाम होने के बाद भी आपकी claim list में फिर से मौका दिया गया आपको claim करने के लिए तो दोस्तों इन सभी चीज़ों का क्या effect पड़ेगा जो पैनल में सब्सक्राइब उनके लिए और जो अभी waiting list में उनके लिए तो दोस्तों इस पूरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब ने किया है तो इससे अभी सब्सक्राइब कर लिजे और दोस्तों बिल बटन को भी प्रेस कर दीजेगा जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए दोस्तों वीडियो पसंदात इसको लाइक और अपने द दोस्तों मैं आपको सिधा लेकर चलता हूँ पहले जो ऑफीसियल यहां पर पर क्लेम निश्ट आईए उसको आपको दिखाता हूं तो उसको अपन कर लेते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि दुस्तों यह आठ एक दोजार वीस की नोटीस है त्योंकि आपको वीडिय यह आपको 10 तारीक को प्रोवाइट करा रहा हूं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपको लिखा गया 92 कर्णिट को जो की अन्फिट पाए गये थे उनको दोबारा मौका दिया गया है फिर से दोबारा का दूस्तों यह तीसरी आपकी मतलब दूसरी चा आपको प्री सब्सक्राइब आपकी जो फॉर्मेट है उस पर आपके गवर्मेंट या प्राइबेट डॉक्टर से जो इस पेस्ट लिस्ट है उससे अपको अपने आपको फिट दिखाके वहां पर अपील करना है साथ इसाथ दोस्तों डॉक्टर को यह भी बताना है कि जो आप इस तरह से अनफिट है इस वेज़से दिया गया और आपको दोस्तों एक हजार उपय का डीडी लगाना है तो अब दोस्तों देख लेते हैं यहां पर आपको देसकते हैं कि 92 लोगों का नाम दिया गया है जबकि आप सभी को पता है एलपी की पूरी पैनल हो चुकी है और टेक्णियसियं में बी कुछ 120-128 की आसपनीड 57 खाली है लिसमें माक्सिम एसी गया है तो दूस्तों क्या पैनल में चेंज होने के बाद मकि pre-ходит पैनल में चेंज और कितना चेंज होगा उन सभी चीज़ों को देख लेते हैं दोस्तों अगर कोई फिट पाता है तो जो बाउंडर लेंड पे उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है क्योंकि अगर मौका दिया गया है और फिट कैंडिस पाया जाता है तो दोस्तों पैनल में चेंज होगा कैंडिस का मैच कर आया जिनका यहां पर क्लेम लिश्ट में मौका दिया गया और फाइनल पैनल में नम आ चुका है अलड़ी तो चलिए दोस्तों मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा देता हूं आप यहां पर देख सकते हैं कि यह पर यहां पर मैंने फाइनल पैनल दे रख है फाइनल पैनल आया था अब इसमें मैं तो रोल नंबर को सर्च कर लेता हूं दोस्तों आप जैसी रोल नंबर सर्च करेंगा आप देख सकते हैं इनका सेलेक्शन टेक्निशन ग्रेट 3 इलेक्टरिकल ट्रेन लाइटिंग 49 कैट्गरी में हुआ था दोस्तों इनको फिर से बाद वाले में इनको दे दिया गया है तो दोस्तों हो सकता है अगर यह फिट हो जाए तो इनकी मनबसंद की पहला प्रिफरेंस था वह मिल जाएगी और यहां पर कोई कैंडिर्स वेटिंग निश्स से आ जाएगा तो दोस्तों अब हम एक से नहीं और भी ऐसे कैंडिर से उन सब को भी मैं verify करवा देता हूँ अभी तक आप्सका गेम इसको रहा है इसके बाद यहाँते ही मैं आपको और verify करवा देता हूँ जो कि यहाँ पर आपके पाए गयते तो दुस्तों यहाँ यहां पर देख सकते हैं 37 नंबर का मैं आपको कॉपी कर लेता हूं वेंग के विकेस जकदीज जी का तो दोस्तों यहां पर मैं रोल नंबर को फिर से पेस्ट करूंगा इनका अब यहां पर देख सकते हैं पेस्ट करते ही इनका भी फाउंड हो गया है इनको दोस्तों टेक्नि आपि यह जो सब्षक्ता है कि अंपर यह अम्रें द्रिट्र जीन का मैं inhal रहा है यह नहीं मिल रहा है कि उस्मस्फ हो यह आ ना मैच कर जा रहा है तो दोस्तों यह यह फाल करते हैं यह भी देखिए उसका बड़ी से लेटरी में मिलाता तो दूस्तों इन मैक्सिम्ट से आप पैनल में और इसका इसका नहीं पढ़ने वाला है फिट हो के अनफिट हो थोड़ी से बस पैनल में हेर फिर हो सकती है और जो अगर आप अपील करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं अधर आप सेलेक्शन हो चुका है आपको सब्सक्राइब नहीं पढ़ने वाला है और भी ने क्या सोचके किया है वो तो आर भी जाने बड़ दोस्तों पैसल में आने कब मुझे लगता कि कोई कैंडिर्स ऐसा भी होगा जो अपील जल्दी करेगा अगर आप चाहते हैं तो अपील आप कर सकते हैं यह आपको दोस्तो यह रही हमारी आज की इनल्टिक वीडियो आउप आपको यह पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे अभी सब्सक्राइब कर लेजिए ऐसे ही वीडियो पाने के लिए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं जल्दी अगल